आम का नाम लेते ही मुंह में पानी आना लाजमी है, लेकिन बारिश का मौसम शुरू होते ही आम बाजार से गायब हो जाता है और लोगों को फिर पूरे साल आम के लिए इंतजार करना पड़ता है। लेकिन Kanpur में सितंबर महीने में भी पेड़ पर आम देखकर लोग हैरान हैं। जी हां, सितंबर महीने में पेड़ पर आम। दरअसल Kanpur के रेलवे इलेक्ट्रिक लोको शेड में फलों से लदा आम का पेड़ का चर्चा का विषय बना है। हर कोई हैरान है कि इस मौसम में कैसे पेड़ पर आम हो सकते हैं। हालांकि जब इस बारे में चंद्रशेखर आजाद विश्वविद्यालय के हॉर्टिकल्चर विभाग में associate professor doctor Vivek Tripathi से बात की गई तो उन्होंने इसके पीछे जलवायु परिवर्तन को कारण बताया।
जो आप आम देख रहे हैं, जो आपसे आपने बताया कि लोको शेड में ये आम का पौधा इस समय जो फल दे रहा है, उसमें होता क्या कि जब फर्टिलाइज़र एप्लीकेशन करते हैं और इस समय जो क्लाइमेट जलवायु में परिवर्तन हो रहा, दोनों का एक साइमल्टेनियसली इफेक्ट होता है। तो जलवायु उसके लिए कुछ चाहिए कि बढ़ता हुआ तापक्रम, तो बीच बीच में आप देखें कभी तापक्रम घट रहा है, कभी तापक्रम बढ़ रहा है। साथ ही साथ जब आपने खाद और उर्वरक पौधे को दिए होते हैं, कभी कभी होता है कि हम स्पेसिफिक ना डाल के कभी कोई गोबर की खाद किसी ने चलते फिरते डाल दी होती है, तो पौधे में दस या ग्यारह महीने पहले शाखाएं फूट जाती हैं और वो शाखाओं के परिपक्वता का समय इस समय होता है, तो तापक्रम भी मिलता है और शाखाओं की उम्र भी ग्यारह, दस ग्यारह महीने की होती है। इस कारण से कुछ पौधों में इस समय फलत आपको दिखाई देती है।
बहरहाल वजह जो भी हो, लेकिन सितंबर महीने में पेड़ पर आम होने से आम के दीवानों में खुशी का माहौल है। Punjab Kesari टीवी के लिए Kanpur से अमरीश त्रिपाठी की रिपोर्ट।